Radhe Radhe, annpurna creation में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बसंत पंचमी special kadhi. तो सबसे पहले हमने बाउल पे बेसन ले लिया है। यहाँ पर हमने 6 से 7 टीस्पून बेसन लिया है। कढ़ाई में डाल दिया है सरसों का तेल। फिर हम बेसन को फेंटेंगे। थोड़ा सा पानी डालकर हल्के से प्रेस उसको चम्मच से स्पून से फेंटना है। एक ही साइड से फेंटेंगे, दोनों तरफ से नहीं, सिर्फ एक तरफ से फेंटेंगे इसको। बेसन को हम फेंटेंगे। अब इसमें डालेंगे हल्दी हाफ टी स्पून, हाफ टी स्पून मिर्चा।
गिरा रही हूँ सब।
फिर से इसको फेंटेंगे। बनाने जा रहे हैं बेसन की बड़ी बड़ी पकौड़ी वाली कढ़ी। इसको हम फेंटेंगे, इसको हम फेंटते जाएंगे। एक तरफ हमारा ऑयल गर्म हो रहा है। अब हम इसको पानी में डाल के देखेंगे। अगर पानी में डालने के बाद चेक करते हैं कि अगर बेसन ऊपर आ जाता है तो हमारा ये परफेक्ट फिट गया है, बट अभी हुआ नहीं है तो फिर हम इसको फिर से फेंट के फिर से चेक करेंगे। फिर से हमने चेक किया बट अभी नहीं हुआ, फिर से हम फेंटेंगे। इसको हम फेंटेंगे। हमारा ऑयल भी गर्म हो चुका है। गैस को धीमा कर लेते हैं।
अब हम इसकी पकौड़ी बनाते हैं। एक चम्मच की हेल्प से हम इसको पकौड़ी बना देंगे, बहुत आसानी से बन जाएंगी चम्मच की हेल्प से। अगर आप हाथ से करना चाहें तो हाथ से भी हो सकता है। हमारी गैस बंद हो गई थी तो हमने गैस जला ली। इसको हम पलट देंगे, फिर से घुमा के चलाएंगे। इसको पलट देंगे। अब हम इसी तरीके से दूसरी वाली जो बची है उनको भी पकौड़ियों को बनाएंगे। इसको पलट लेंगे, इसको फिर पलटा देंगे। अब हम दूसरी तरफ कढ़ी के लिए ग्रेवी का बैटर तैयार करते हैं। तो हमने सबसे पहले 4 टीस्पून बेसन लिया, इसको फिर से घोल देंगे। इसके बाद जो हमने दही फेंटा हुआ रखा है उसको इस घोल के अंदर डाल देंगे। जो पेस्ट दही है पूरा डाल देंगे फिटा हुआ। आप मिक्सर में भी फेंट सकते हैं, आप मथानी की हेल्प से भी फेंट सकते हैं। जो पकौड़ी है वो हमारी हो गई डन। इसमें मिलाएंगे हम हल्दी, मिर्चा और घोल लेंगे। जो पकौड़ी है उनको निकाल लेंगे।
कढ़ाई से बचा हुआ तेल भी निकाल लेंगे क्योंकि कढ़ी बनाने में बहुत थोड़े तेल की ज़रूरत पड़ेगी। इसके बाद हम डाल देते हैं अपना मसाले, जीरा, थोड़ी सी मेथी। इसके बाद जो हमने घोल डाला है वो हम इसमें छौंका मार देंगे। इसके ऊपर थोड़ा पानी डालकर इसको डाल देंगे। गैस हमारी फिर बंद हो गई थी तो फिर जलाई, फिर से हम इसको, तो कढ़ी हमारी गई छौंक लग गया है। उसके बाद जो पानी हमारा, उसके बाद हम इसको डाल के इसमें फिर से चलाएंगे। अब हम इसको खौलने देंगे। और सबसे पहले एक चीज़ याद रखने की है कि कढ़ी हमेशा खाली कभी नहीं बनानी चाहिए, उसमें एक पकौड़ी ज़रूर डाल देनी चाहिए। ये सब आप जानते भी होंगे। अब इसको हम चलाएंगे, चलाते प्रॉपर रहना है वरना कढ़ी फट जाएगी। जब तक इसमें उबाल नहीं आता तब तक इसको हम चलाते रहेंगे। अब कढ़ी ऑलमोस्ट खौलने पे आ रही है। इसमें डाल देते हैं अब हम नमक। अब हम इसमें डालेंगे लेमन जूस। लेमन जूस कढ़ी में डालने से इसका थोड़ा टेस्ट बदल जाता है। आप भी ट्राई करिएगा, टेस्ट में थोड़ा इन्हेंस हो जाता है और थोड़ी कढ़ी डिफरेंट टाइप की लगती है। आप भी ट्राई करिएगा लेमन जूस डालकर। तो ऑलमोस्ट हमारी कढ़ी डन हो गई है। अब हम इसमें डाल देंगे पकौड़ियाँ। इसके बाद कढ़ी बन गई है। इसके बाद मिलाएंगे इसमें हरा भरा कटा धनिया, जिससे फ्लेवर चेंज हो जाता है। तो चावल भी बन गए हैं। प्लीज़ वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। राधे राधे।